देश में हर साल 11 नवंबर के दिन राश्ट्री शिक्षा दिवस मनाया जाता है भारत के पहले शिक्षा मत्री मौलारा अब्दिलकलाम आजाद की जैन्ती के दिन इस दिवस को मनाया जाता है नेशनल अज़केशन डिन हल साल 11 नवंबर को मनाया जाता है इस दिन सतंतरा सेनानी और विद्वान मौलाना अब्दिलकलाम आजाद की जैन्ती होती है मौलाना अब्दिलकलाम आजाद पंटे जवाला नहरूद सरकार में पहली शिक्षा मंत्री थी आदोनिक शिक्षा पधती देश की पहली शिक्षा मंत्री की देन है उन्होंने 1947 से 1958 तक शिक्षा मंत्री की रूप में कारी किया समास दारक स्वतंतिता सेनानी और विद्वान का जन्म 11 सितंबर 2008 में केंद्र सरकार ने कैबिनेट से मनजूरी प्रदान कर अधिसूचना जारी की थी कि स्वतंतिता सेनानी विद्वेश के प्रथम केंद्रेश शिक्षा मंत्री मौलाना अब्दिलकलाम आजाद की जेयन्ती के रूप में 11 नवंबर को राश्ट्री शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाने की खोशना की थी तभी से देश के सभी शेक्षनिक संस्थानों में 11 नवंबर को राश्ट्री शिक्षा दिवस मनाया जाता है देश में शिक्षा के स्तर को उपर उठाने में मौलाना आजाद का बहुमुल्य योगदान है मौलाना आजाद का मानना था कि एक शिक्षित समाज से ही राष्ट का निर्वान संभव है उनके शिक्षा के शेत्र में अमले योगदान के कारण यह खोशना की गई थी मौलाना अब्दुलकलाम आजाद भारते सतंतता संग्राम के एक महान सेनानी तिथा राष्टवादी नेता थे आचारे जेबी कृपलानी ने उनके सम्मन में कहा था कि वे भारत के एक महान शास्रवेता, विद्वान, प्रभावशाली वक्ता, राष्ट भक्त एवं एक विश्वादी नेता थे मौलाना अजाद का जन्म 11 नवेंबर 1888 को मक्का साउदी यरप में हुआ था उनका असल नाम अबलकलाम गुलाम मौद दिन अहमद था, लेकिन वह मौलाना असाद की नाम से मशूर हुए मौलाना असाद 27 संग्राम की एहम लीडर में से एक थी, वह लीडर के साथ-साथ पत्रकार और लेखक भी थी उनके पिता का नाम मौलाना सेद मौहमद खैरुदीन बिन एहमद अलह सुनी था, उनके पिता एक विद्वान थे, चिनोने 12 किताबे लिखी थी और उनके सैक्रो शागिर थी, कहा जाता है कि वे इमाम हुसेन की वनसे थी उनकी मा का नाम शेक आलिया बिंते मौहमद था, जो शेक मौहमद बीन जहर अलवत्र की बेटी थी साल 1890 में उनका पड़वार मक्का से कलकता शिफ्ट हो गया था, तेरा साल की उमर में उनकी शादी खदीजा बेकम से हो गई अफगानिस्तान, इराक, मिस्र, सीरिया और तुर्किय की यात्रा में उन्होंने वाक उनकरांतिकारियों से भेट की जो अपने देश में एक सब्विधानिक सरकार के गठन के लिए लड़ रहे थी और इस वजह से उनको देश सीर निकाल दिया गया था इन करांतिकारियों से उनको देश की अस्तिति के बारे में पता चला और वे राश्टवादी करांतिकारी बढ़ने के लिए प्रेरित हुए कनेयालाल सेथिया आधुनेकाल के प्रसिद्ध हिंदी विराजस्तानी लेखक थे इंके सरवादिक प्रसिद्ध का विरचना पातल वो पीतल है राचस्तान में सामंत वाद के खिलाफ इन्होंने जबरदस महिम चलाई थी और पिछड़ी वर को आगे लाने में महतोपोर्ण योगदान दिया। भारत सरकार द्वाना इन्हें पदमश्री से भी समानेत किया जा चुका है। दर्शन, राशीटी और साहित्य इनकी प्रियविशे थी। बीसीय न्यूस के दिन विशे इशकार एकर में फिलहाल अतना ही ऐसे अन्यों और खबरों से जुरे रहने के लिए देखते रहे हैं बीसीय न्यूस। नमश्कार!